खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए।
बड़ा खुलासा करने जा रहा है और खुलासा यह है कि कैसे पाकिस्तान के आतंकवादी संगठन और ISI भारतीय युवाओं को बहला फुसलाकर अपने जाल में फंसाते हैं और उन्हें भारत के खिलाफ ही जंग का हथियार बना देते हैं। बड़ी खबर इस समय हम आपको बता रहे हैं, ABP न्यूज का बहुत बड़ा खुलासा, भारत के खिलाफ ही जंग का हथियार बनाते हैं युवाओं को ये पाकिस्तानी। हम आपको यूपी के मुजफ्फरनगर के दुहेली नंगला गांव में रहने वाले 23 साल के मोनिश की जुबानी पूरी साजिश की कहानी सुनाएंगे। आज मोनिश आपको बताएगा कि कैसे पाकिस्तान में सक्रिय आतंकवादी संगठन भारत के मुस्लिम युवाओं को काम के बहाने Dubai बुलाते हैं और फिर दो लाख रुपए का लालच देकर आतंक की राह पर चलने के लिए मजबूर करते हैं। ISI के इशारे पर काम करने वाले ये संगठन धर्म और ईमान का वास्ता देकर इन युवाओं को पाकिस्तान के आतंकी कैंपों में भेज देते हैं, जहां से फिर कभी लौटने की कोई उम्मीद इन युवाओं के पास नहीं रहती। तो muzaffarnagar के मोनिश का बड़ा खुलासा इस समय हम आपको बता रहे हैं कि कैसे युवाओं को बहला फुसलाकर आतंकवाद में धकेल दिया जाता है। ISI भारतीय युवाओं को अपने जाल में फंसाता है। आतंकी संगठन के साथ ISI की ये बड़ी साजिश अब बेनकाब हो चुकी है। मोनिश को muzaffarnagar के कुछ एजेंटों ने साठ हजार रुपए लेकर विदेश में काम दिलाने की बात कही। पचास हजार रुपए अदा कर मोनिश Dubai पहुंच भी गया, लेकिन वहां तो कोई काम था ही नहीं। Dubai में मौजूद पाकिस्तानी एजेंट ने मोनिश को दो लाख रुपए महीने का ऑफर दिया। ऑफर था कि वो पाकिस्तान जाकर कैंप में काम करे। जब मोनिश ने इस बात से इनकार किया तो मजहब का वास्ता उसको दिया गया। मोनिश फिर भी नहीं माना तो उसे यातनाएं दी गई, मारा पीटा गया, भूखा प्यासा रखा गया। फिर एक दिन मोनिश चुपके से पाकिस्तानियों की कैद से निकलने में कामयाब हुआ। कैद से भागकर वो Dubai में ही रह रहे अपने भाई के पास पहुंचा। वहां से फिर टिकट कटाकर 23 जुलाई को वो अपने वतन लौटा है। और अब मोनिश का क्या खुलासा है वो लगातार ABP न्यूज के जरिए हम आप तक पहुंचा रहे हैं। मोनिश पाक एजेंटों के चंगुल से भागने में कामयाब रहा और अपने वतन वापस आ गया 23 जुलाई को।
पाकिस्तान के आतंकी संगठन किस तरह से अपना नेटवर्क हिंदुस्तान में फैलाना चाहते हैं और किस तरह से भारतीय युवाओं को बरगलाकर, उनको फुसलाकर काम के नाम पर विदेश ले जाते हैं पहले और उसके बाद में पाकिस्तान में जाकर आतंकी संगठनों के लिए काम करने के लिए मजबूर करते हैं, उसकी बानगी है मेरे हाथ में ये पासपोर्ट। दरअसल दुहेली नंगला गांव है पश्चिमी उत्तर प्रदेश के muzaffarnagar जिले का, जहां के रहने वाले हैं मोनिश। और मोनिश के साथ कुछ ऐसा घटा है जो कि ये साबित करता है, जिस तरीके से मोनिश बताएंगे कि किस तरह से पाकिस्तान के जो आतंकी संगठन हैं वो हिंदुस्तानी युवाओं को काम के नाम पर विदेश में Dubai बुलाते हैं और Dubai में ला करके उनको मजबूर कर देते हैं कि अब उनके सामने कोई विकल्प नहीं बचा और अब उनको पाकिस्तान जाना होगा और पाकिस्तान में जाकर आतंकी संगठनों के लिए काम करना होगा। मोनिश कल रात को ही किसी तरह से Dubai से उन आतंकियों के चंगुल से छुटकर आए हैं और अपने गांव में यहां पर पहुंचे हैं और सबसे पहले एबीपी न्यूज़ से मुखातिब हैं अपनी पूरी कहानी, अपनी पूरी दास्तां बताने के लिए। मोनिश, मैं आपके पासपोर्ट पर देख रहा हूं कि 27 मई को आप यहां से गए थे हिंदुस्तान से, उसके बाद में आप लौटे हैं, जो ये मैं यूएई की मोहर देख रहा हूं, 23 जुलाई को। 23 जुलाई को आप वापस आए और कल रात अपने घर पहुंचे। आप जब यहाँ से गए थे हिंदुस्तान से, तो किसके माध्यम से गए थे और क्या काम करने के लिए गए थे Dubai?
मैं जब यहाँ से गया, मैं मेरे पास में एक मुकर्रम नाम का लड़का रहता है, मेरे अच्छे खासे कांटेक्ट थे उससे, घर तक के संबंध थे सब कुछ। मैंने उसको परेशानी बताई, उसने कहा एक वीज़ा है मेरे जानने वाले के पास, एक वीज़ा है, वो उसका ऑफिस वहीं है बराबर में ही सब कुछ, उसके भाई के साथ में उसका ऑफिस है, वो कोचिंग सेंटर है कुछ ऐसा। तो उसने कहा कि मस्जिद का वीज़ा है, अच्छे पैसे कमाएगा, तू उधर चला जा। मैं उसके पास गया, उसने बात करी, साठ हज़ार रुपये में बात हो गई। उसके बाद फिर मुझे सत्ताईस जून का टिकट करा दिया गया। बोला मस्जिद का काम है वो कर लेना, एक काम इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकन का है और दो तीन काम और बताए गए, इलेक्ट्रिशियन का बताया। और तो उसने वहाँ से जाके कहा, जैसे हम
ठीक है, आपने फिर साठ हजार रुपए दिए, वीजा आपका लगा, पासपोर्ट पर ठप्पा लगा और आप Dubai पहुंच गए। Dubai पहुंचकर क्या कुछ हुआ?
Dubai पहुंचकर हम सबसे पहले जैसे हम फ्लाइट से गए, हमें अल मखदूम एयरपोर्ट उतारा गया। तीन चार घंटे के बाद उधर बाहर फिर उस आदमी का ड्राइवर आया, उसने बोला कि मुश्किल नहीं है, कल को हम जाएंगे, तुम्हारे लिए काम ढूंढेंगे। फिर मैं जैसे ही ईद का मौके मौका आ गया था, जैसे मैं आया वहाँ पे नमाज़ पढ़ के आया मैं, उसने बोला कि भाई ऐसा है, अब जाए ईद का टाइम आ गया है, ऑफिस नहीं खुल रहे, मैं भी रोज़ से हूँ, मैं तुझे फिर ले जाऊँगा ईद के बाद। अच्छा है ठीक है। मैंने घर भी फ़ोन किया, इधर सब कुछ ठीक ठाक था। मैंने कहा अच्छे से काम मिल गया है, कोई दिक्कत नहीं है, सब प्रॉब्लम दूर हो, दूर हो जाएगी। इन लोगों सबको पता है काम मिल गया है। उसके बीच बीच में बाद में भी कहलवाया गया कि काम मिल गया है। फिर मुझे वो ईद के पाँच चार दिन बाद मुझे ऑफिस ले गया, उधर काम नहीं मिला। उधर जिस जिस काम के लिए भेजा गया था उस काम की और जो 105 बंदे हैं मैं कैंसिल हो हो के खुद आ रहे हैं, उधर वैकेंसी नहीं है। तो फिर मुझे रूम पे लाया गया,
यानी कि वहां पर काम था नहीं, लेकिन आपसे कहा गया कि आपको काम मिल जाएगा।
मिल जाएगा।
फिर जब वहां काम नहीं मिला तो फिर क्या कुछ हुआ?
फिर जब काम नहीं मिला तो रूम लेके आए। फिर मैंने इधर बोला कि वो काम नहीं मिल रहा है। फिर जब मैंने उनको बोला तो इन एजेंटों ने किसी आदमी को भेजा, तो जब वो आदमी आया, उसने उसे बता दिया था कि फला आदमी के साथ इसको भेजना है। उसने मुझे कहा कि तुझे किसी के साथ नहीं जाना, तू हमारा भाई है, तू इधर ही रहेगा। मैंने कहा नहीं, मैं जिस काम के लिए आया हूँ मैं वही काम करूँगा और कुछ नहीं। इस तरीके से हालात गुजरते गए। उसके बाद फिर उसने फ़ोन पे बात कराई, उसको उसने मना करा दी कि नहीं मैं नहीं जाता तेरे साथ। तो मैं नहीं गया उसके साथ, मना कर दी। फिर उसके बाद मुझे अलग रूम में अगले दिन बुलाया कि ऐसे ऐसे मामला है। तो इस तरीके से मैं बहुत उसके बाद बहुत टेंशन में आया।
क्या मामला बताया कि अब यहाँ पे काम नहीं है, कहाँ ले जाने की बात?
यहाँ पे काम नहीं है, अब क्या कहते तू दो लाख रुपए महीना आराम से कमा सकता है, तू उधर पाकिस्तान जा, तो जो तुझे अच्छे से अच्छा काम दिलाएंगे वो तू करेगा, अच्छा संगठन है हमारा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, उधर रह, घर के भी खुश रहेंगे, तू भी खुश रहेगा। मैंने उसका विरोध किया, खाना भी देना बंद कर दिया मुझे। खाना जब देना बंद कर दिया गया, दो दिन के बाद आधी रोटी दी मैंने खाई, वो बाहर से निकल आई, बहुत बुरी हालत थी उस टाइम। फिर मैंने उसकी सब कुछ फ़ोन में रिकॉर्ड किया था। जब
नहीं, जब आपने से संगठन की बात की, उन्होंने कि हमारा अच्छा खासा संगठन है पाकिस्तान में, किसी संगठन का नाम लिया, काम बताया कि काम क्या करना होगा पाकिस्तान में?
कुछ ऐसा बोल रहे थे आईएसएस, उसका कुछ समझ में नहीं आया, एक और नाम ले रहे थे वो मेरे ध्यान नहीं है, आईएएस आईएस से कुछ ऐसा बोल रहे थे, एक और कुछ बोल रहे थे, वो मेरे पास उसके फ़ोटो हैं, उस, मैंने वहाँ से मंगवाए थे। उसने मुझे बहुत अच्छी तरीके से समझाया है, तू उधर जा, जाने के लिए जाने के लिए हम सब कुछ रेडी करा देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उधर अच्छे से घर जाके बात करना कि मैं सही काम पे हूँ, Dubai में हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दो लाख रुपए महीने हर महीने तू भेजेगा, तू नहीं भेजेगा तो हम तेरे खाते में उधर इंडिया भेजेंगे, तू टेंशन मत ले। अब वे चार लड़के और थे, उन लोगों के साथ में तो जब उन लोगों को काम नहीं मिला, किसी किस्म का काम नहीं दिलाया गया, उन, उन उन्होंने यहाँ से बोला फ़ोन करके कि भाई काम नहीं मिल रहा है हमारा, टिकट कराओ। तो इस एजेंट ने बोला कि जो आतंकवादी है उनके पास पहुंचा दो, दो लाख रुपए महीना कमाएंगे। उन्होंने उस तरीके से उन लोगों को फिर टॉर्चर किया, क्योंकि इशू ख़त्म कर दिया था काम का कि आगे काम नहीं है। तो फिर इसको बोला, इसने उनको बोला कि इनको वहाँ पहुँचाओ। मनाने के लिए तो ये बोले तू हमारा भाई है, तू मैं जो चार लड़के हैं उनसे संबंध मत रख, तू हमारा भाई है, मैं तू अच्छे से अच्छी क्वालिटी की तुझे फैसिलिटी मिलेगी, सब कुछ मिलेगी, तू मुस्लिम है तो हमारा भाई है, तू जो हम कहते हैं तू उसको मान ले, तू फायदे में रहेगा। बहुत प्यार से समझाते थे वो लोग। बिल्कुल नहीं माना, उन लोगों ने खाना बंद कर दिया। खाना बंद करने के बाद उन लोगों ने आधी रोटी दी, आधी रोटी देने की वजह से मैं उल्टी हुई, उन लोगों ने फिर लात मारी, कहना उल्टी बाहर कर। मैंने कहा खाना नहीं मिल रहा है सही टाइम पे। हम उनको हाथ जोड़ जोड़ के बोलते थे कि ऐसे ऐसे, मैं घर भी बहुत परेशानी में था, मेरे ला रहा ऐसा मत करो, बहुत दिक्कत में था मैं, फलाना ढिकड़ा है, लेकिन कुछ नहीं सुना। फिर उन्होंने बाद में यही कहा कि तूने हमारी बात नहीं मानी, अच्छा नहीं किया तूने, तू पछताएगा।
पक्का यकीन है कि आतंकी संगठन ही के ही लोग थे वो?
आतंक पक्का यकीन नहीं, मैं पक्के आदमी वही हैं, वही काम करते हैं।
वो तो इसलिए आया है, वो खुद बोलता है कि मेरे ऊपर अभी कई केस हो गए मर्डर के। वो उधर काम करता था, वो वो बंदा काम करता था। अभी इसीलिए हमें इतने दिन इधर रखा गया, पर मालूम नहीं क्या से क्या होता, बहुत टेंशन में। बार बार यही बोलते थे वो लोग के आतंकी जो उधर काम करते हैं, जिस तरीके से काम किया जाता है बहुत अच्छा काम है, कैंप में जाओगे तो आपको पता चलेगा, आप लोग अपने मजहब के लिए लड़ो, फलाना ये करो वो करो, इस तरीके की बात कही जाती थी। क्यों हम खुद टेंशन में थे, हम कैसे बच पाएँ, कुछ बात याद है कुछ नहीं है, बहुत टेंशन में था उस टाइम में।
तो आपने देखा कि किस तरीके से मोनिश अपनी जान बचाकर वहाँ से भागा। हमारे साथ रक्षित सिंह भी हमारे सहयोगी जुड़ रहे हैं। रक्षित, सबसे पहले तो आपसे ये जानना चाहेंगे, आपने मोनिश से बात करी, क्या मोनिश लौटने के बाद पुलिस के पास गए या पुलिस ने उन्हें संपर्क किया?
बिल्कुल, देखिए मोनिश ने लौटने के बाद में सबसे पहले जो हमें जब ये कहानी के बारे में पता चला तो हमने मोनिश से संपर्क किया। मोनिश ने ये पूरी दास्तान एबीपी न्यूज़ को बताई कि किस तरीके से पाकिस्तान के जो आतंकी संगठन है वो हिंदुस्तान के युवाओं को बरगलाकर फुसलाकर Dubai बुलाते हैं और फिर Dubai में उनको जब काम नहीं मिलता तो उसके बाद में पाकिस्तान के आतंकी कैंपों में जाने के लिए दो लाख रुपए महीना का लालच देते हैं। फिर इसके बारे में जब हमने muzaffarnagar के एसएसपी को आज सुबह बताया तो उन्होंने फिर मोनिश को बुलवाया है और फिलहाल मोनिश से जो लोकल इंटेलिजेंस यूनिट है यानी कि एलआईयू की टीम है, मेरे ठीक पीछे आप ये दफ्तर देख सकते हैं कि फिलहाल मोनिश यहीं पर मौजूद है और मोनिश से एलआईयू जो है वो पूछताछ कर रही है। मोनिश के परिवार वाले भी यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। मोनिश से फिलहाल एलआईयू की जो टीम है वो पूछताछ कर रही है कि वाकई में जो दावे और वादे मोनिश ने किए हैं आखिर उनमें कितनी सच्चाई है, क्योंकि पाकिस्तान का जो आतंकी टेरर का पूरा का पूरा नेटवर्क बताया है और पूरा जो मॉड्यूल जिस तरीके से मोनिश बता रहा है कि भारत में कुछ उनके एजेंट हैं और वो इस तरीके से युवाओं को नौकरी देने के नाम पर Dubai यूएई बुलाते हैं और उसके बाद में वहां पर काम ना होने का बहाना करके उनकी मजबूरी बन जाती है, क्योंकि वो लोग लड़के जो हैं अक्सर यहाँ से अपने घरों से उधार पैसे लेकर Dubai पहुंच जाते हैं। उसके बाद में फिर उनको पाकिस्तान के आतंकी कैंपों में वहां पर जाने के लिए मजबूर किया जाता है, दो लाख रुपए महीना का लालच दिया जाता है और जब वो नहीं मानते हैं तो उनके साथ इसी तरीके से मारपीट की जाती है। और ऐसी ही कहानी जो है वो मोनिश ने बताई है। अब फिलहाल पूरे के पूरे मामले की सत्यता की जाँच करने के लिए एसएसपी ने पूरा का पूरा मामला जो है वो लोकल इंटेलिजेंस यूनिट को सौंपा है और फिलहाल जो एलआईयू की टीम है वो मोनिश से पूछताछ कर रही है। अब पूछताछ के बाद में ही जो हमारी पुलिस के सूत्रों से बात हुई है कि इसके बाद में अगर जरूरी हुआ तो इंडियन एम्बेसी से भी संपर्क किया जाएगा और जो पूरा का पूरे मॉड्यूल की बात हो रही है उसको तोड़ने की कोशिश उत्तर प्रदेश पुलिस की तरफ से, muzaffarnagar पुलिस की तरफ से की जाएगी। फिलहाल मोनिश से जो तमाम जानकारियां हैं वो muzaffarnagar police local intelligence unit यहां पर ले रही है।
ठीक है
जी।
जी, आप नजर बना के रक्षित रक्षित रखिए और ये बहुत बड़ी खबर है और हमें ऐसा लगता है कि अब इंटेलिजेंस ब्यूरो भी जरूर पूछताछ करेगी मोनिश से और इस पूरे मॉड्यूल का अब खुलासा क्योंकि हो चुका है एबीपी न्यूज पर, तो अब जल्द ही इस पर अच्छे कदम भी उठाए जाएंगे।